नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ हमारा खास कार्यक्रम Baat Apne Desh Ki। तमाम तरह के समय मुद्दे ज्वलंत हैं, पर उन मुद्दों के बीच उन मुद्दों की तरफ ध्यान देना भी आवश्यक है जो कि हमारे देश में लगातार दशकों से चले आ रहे हैं। हालांकि इन मुद्दों में कोई अलग प्रकृति नहीं है, मुद्दा केवल एक ही है, वो है प्राकृतिक आपदा। और प्राकृतिक आपदाओं में तमाम तरह की प्राकृतिक आपदाएं होती हैं, पर सबसे जो बड़ी प्राकृतिक आपदा है वो है बाढ़। बाढ़ यूँ तो प्राकृतिक आपदा है, पर इसके बावजूद बाढ़ से जो हानि होती है वो हानि होने के कारण ये सबसे बड़ी प्राकृतिक आपदाओं में एक मानी जाती है। हमारे देश में तमाम तरह के दल बनाए गए हैं, अधिनियम बनाए गए हैं, कानून बनाए गए हैं, उसके बावजूद लगातार बाढ़ की विभीषिका है वो हमारे देश में लगातार बढ़ती जा रही है। सरकार नीतियां बनाती है नियंत्रण के लिए, निगरानी समितियां बनाती है, समीक्षाएं होती हैं, बांध परियोजनाएं बनती हैं, तमाम तरह के लिंक परियोजनाएं बनती हैं। उसके बावजूद लगातार हम देखते हैं कि हर मानसून के समय बाढ़ आती है और बाढ़ केवल और केवल आर्थिक नुकसान नहीं करती है, जनहानि भी करती है, खेतों का नुकसान भी करती है और नुकसान करती है मानव जाति के सपनों का भी। क्योंकि जब खेत तबाह होते हैं, फसलें तबाह होती हैं, तो निश्चित रूप से जो सपने होते हैं उन फसलों से जुड़े, उन खेतों से जुड़े, वो भी तबाह हो जाते हैं। और ये विभीषिका लंबे समय से देश में चली आ रही है। हम आज़ादी के पहले की बात तो नहीं करें, पर आज़ादी के बाद की अगर हम बात करें, उन्नीस सौ तिरपन में राष्ट्रीय आपदा अधिनियम के तहत एक कानून बनाया गया, तो उसके तहत हमारा प्रयास ये रहेगा कि बाढ़ को रोका जाए, क्योंकि बाढ़ भी तमाम तरह की है, दीर्घकालिक है, तत्कालीन है, लघु कालिक है, तमाम तरह की बाढ़ होती है। दीर्घकालीन यानी जो लंबे समय तक बाढ़ चलती रहती है, लघुकालिक यानी जो हल्के समय के लिए आती है, और तत्कालीन यानी आती है और चली जाती है। तमाम तरह की बाढ़ की जो है व्यवस्था है और बाढ़ के अलग अलग प्रकार हैं। पर इसके बावजूद लगातार देश में इस तरह से बाढ़ आती है कि हर साल तबाही होती है। और तबाही का मंजर की अगर हम बात करें तो तबाही इस तरह की है कि उसकी तुलना हम करना भी चाहें तो संभव नहीं है। हमारे देश में हर साल बाढ़ आती है और हर साल दस क्षेत्र में बाढ़ विशेष रूप से आती है। बंगाल, उड़ीसा, केरल, असम, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, पंजाब और बिहार में अमूमन हर साल बाढ़ आती है। राष्ट्रीय बाढ़ प्रबंध कार्यक्रम उन्नीस सौ चौवन में आई भीषण बाढ़ के बाद सरकार ने एक प्रबंध कार्यक्रम की घोषणा की और जो बाढ़ है उसको देखते हुए उन्होंने कहा कि अधिक से अधिक पेड़ लगाए जाए और निचले इलाकों में रहने वाले लोगों को ऊंचाई वाले स्थानों पर लाया जाए।
उसके बाद आपदा प्रबंधन भारत सरकार द्वारा 2005 के तहत राष्ट्रीय आपदा प्रबंध प्राधिकरण बनाया गया। इसके अलावा एनडीआरएफ का भी गठन किया गया। एनडीआरएफ जो कि आपकी रेस्क्यू करती है बाढ़ के समय। इसके अलावा अगर हम बात करें दुनिया भर की बाढ़ की समस्याओं की, तो एशिया में सबसे ज़्यादा बाढ़ आती है। एशिया दुनिया भर में सबसे अधिक बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में। हालांकि अगर विदेशों की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया सबसे ज़्यादा बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में एक होता है, पर एशिया में, चीन में, जापान में, भारत में हमेशा बाढ़ आती है और नेपाल में हमेशा बाढ़ आती है और ये जो देश है हमेशा बाढ़ की विभीषिका से झेलते रहते हैं। और अगर हम भारत की बात करें तो हर साल लगभग लगभग नदियों से आने वाली बाढ़ से बारह दशमलव पाँच करोड़ लोग प्रभावित होते हैं। और अगर हम भारत के भूभाग की बात करें तो बारह प्रतिशत भूभाग हर साल बाढ़ की चपेट में आता है। इसके अलावा तमाम तरह की बाढ़ की घटनाएं हैं, उन पर अगर नज़र डालें तो वो उनकी विभीषिका भी कम नहीं है। उनकी विभीषिका कम इसलिए नहीं है क्योंकि अगर हम 1970 में आई प्राकृतिक बाढ़ की बात करें तो लगभग लगभग ग्यारह हज़ार तीन सौ सोलह लोगों ने अपनी जान गंवा दी थी। और अगर हम साल की बात करें तो लगभग लगभग सत्रह सौ लोग अपनी जान बाढ़ के चलते गंवा देते हैं। इससे बड़ी बात, अगर हम बाढ़ों की बात करें तो उत्तराखंड की बाढ़ 2013 की बाढ़ आपको याद है, जब चार धाम यात्रा के दर्शन के समय हजारों श्रद्धालु उस लैंडस्लाइड में अपने बह गए थे इस बाढ़ में और लोगों ने अपनी जान गंवा दी थी। उसके बाद ब्रह्मपुत्र बाढ़ में 2012 में बाढ़ आई थी, जिसमें काजीरंगा नेशनल पार्क में पानी घुस गया था और वहाँ 500 जानवर मार गए थे। इसके अलावा लगभग लगभग डेढ़ सौ लोगों की वहाँ पे मौत हो गई थी। इसके अलावा अगर हम लद्दाख की बाढ़ की बात करें, 2010 में आई थी 6 अगस्त 2010 को, तो वहाँ पर लगभग लगभग इकतीस शहरों में बाढ़ के पानी ने घुस गया था और 255 लोगों ने अपनी जान गंवा दी थी। अगर हम बिहार बाढ़ की बात करें, 2008 की बात करें तो वहाँ सबसे बिहार की सबसे भयानक बाढ़ थी और लगभग लगभग इसमें 20 लाख लोग प्रभावित हुए थे। गुजरात बाढ़ की बात करें, 2005 की बात करें तो गुजरात के कई हिस्से जलमग्न हो गए थे और लगभग लगभग सवा सौ लोग इस बाढ़ के मामले में मारे गए थे। इसके बाद 2005 की बात करें, महाराष्ट्र में भारी बारिश में इतनी बाढ़ आई थी कि लगभग लगभग पाँच हज़ार लोग इस बाढ़ के चलते मारे गए थे। उसके बाद जम्मू कश्मीर की बाढ़ की बात करें तो वहाँ पर दो हज़ार चौदह में बाढ़ आई थी, जिसके चलते लगभग लगभग सवा दो सौ लोगों ने अपनी जान गंवाई थी। पर इसके बावजूद तमाम तरह की जो व्यवस्थाएं हैं उनका काम नहीं हो पा रहा है। बाढ़ के लिए समीक्षा होती है, काम होता है, चर्चा होती है, पर उसके बावजूद बाढ़ के लिए नियंत्रण समितियां बनी है, निगरानी समितियां बनी है, जो पूर्वानुमान करने वाली समितियां बनी है, वो वो कहाँ जाती हैं, क्या अनुमान करती हैं, क्या निगरानी समिति करती है, क्या नियंत्रण नीति करती है, वो समझ के बाहर होता है। उसके कारण लाखों करोड़ों लोग अपने अपने परिवार के साथ परेशान होते हैं, जिंदगी जाती है, आर्थिक नुकसान होता है, फसलें बर्बाद होती हैं, पर हम हमेशा यही बात करते हैं कि हम तैयारी कर रहे हैं, हम तैयारी कर रहे हैं विश्वगुरु बनने की, हम तैयारी कर रहे हैं विकास करने की, हम तैयारी कर रहे हैं आगे बढ़ने की, हम तैयारी हर क्षेत्र में कर रहे हैं, पर इसके बावजूद हम तैयारी नहीं कर पाते हैं बाढ़ प्रबंधन पर। भाई बाढ़ प्रबंधन पर तैयारी क्यों नहीं हो पाती? हर साल बाढ़ होती है, हर साल दस क्षेत्र ऐसे होते हैं, दस राज्य ऐसे हैं जहां पर हर साल बाढ़ आती है। मैंने आपको उनके नाम बताए, पर उन क्षेत्रों में हम क्यों व्यवस्थाएं नहीं बनाते हैं? हम देश के उनतीस राज्यों में केवल दस राज्यों में तो मांग कर रहे हैं कि वहां पर बेहतर प्रबंधन किया जाए, वहां पर एनडीआरएफ एसडीआरएफ को बेहतर तरीके से समायोजित किया जाए, वहां पर निगरानी समितियां बनाई जाए, वहां पर बांध परियोजनाएं बनाई जाए और वहां पर आप एक अलग व्यवस्था करके रखिए कि जहां पर बाढ़ आती है वहां पर किस तरह हमको निगरानी करनी है और मानसून के पहले कैसे हमको व्यवस्थाओं को मजबूत करना है, तटीय इलाकों को कैसे बचाना है, निचले इलाकों को कैसे बचाना है, सक्रिय इलाकों को कैसे बचाना है, ग्रामीण इलाकों को कैसे फसलों को बचाना है, इसके लिए तमाम तरह की कोशिशें होनी चाहिए, पर वो नहीं होती हैं। अमूमन प्राकृतिक आपदा का कोई उपचार नहीं है, पर प्राकृतिक आपदा से अपने आप को बचाने का और नियंत्रण कर सकते हैं, वो नीति हम बना सकते हैं। मैं मानता हूं कि लैंडस्लाइड, बारिश के लिए ऊपर कोई हमारा रोकथाम नहीं है, वो प्राकृतिक है और वो प्राकृतिक रूप से होती है। कहीं ज़्यादा बारिश होती है तो कहीं कम बारिश होती है। अभी आप देख रहे हैं महाराष्ट्र, असम, केरल, गुजरात में तमाम तत्काल बारिश हो रही है और बहुत सारे लोग इससे परेशान हैं, लोग मर भी रहे हैं, परेशान भी हो रहे हैं। तो वहीं उत्तर भारत की बात करें तो यहाँ पर भारत बारिश ही नहीं है, गम, गंभीर गर्मी है यहाँ पर, तापमान चालीस के ऊपर है। तो ये प्राकृतिक चीज़ है, पर उसके बावजूद अगर हम चाहें तो बाढ़ के लिए काम कर सकते हैं और उस पर नियंत्रण बनाने का थोड़ा प्रयास कर सकते हैं। मैं मानता हूं कि प्राकृतिक चीज़ों पर आप लगाम अंकुश नहीं लगा सकते हैं, पर उसके बावजूद हम कुछ ऐसी तैयारियां कर सकते हैं जिससे उन चीज़ों का नुकसान को थोड़ा बहुत कम किया जा सके, जनहानि को कम किया जा सके, आर्थिक नुकसान को कम किया जा सके और शहरी जो व्यवस्था है उनको दुरुस्त किया जा सके। ट्रेनें बंद हो जाती हैं, बसें बंद हो जाती हैं, आवागमन बंद हो जाता है। इसके अलावा जो टेलीफोन लाइन्स होती है वो बंद हो जाती है। तमाम तरह की गतिविधियां हैं जो रुक जाती हैं बाढ़ के चलते। अब सबसे बड़ी बात है कि बाढ़ को रोकना कैसे है। तो यहाँ पर रोकने के लिए कोई मैं अलग से कोई उपाय बताने नहीं जा रहा हूं, ये सरकार को ही पता है, बाढ़ प्रबंधन को ही पता है कि कैसे हम उपाय करेंगे जिससे बाढ़ पे कुछ नियंत्रण हम कर सकते हैं। समुद्री तट पे जो वहां पर हमको बाढ़ नियंत्रण करना है, हमको अधिक से अधिक पेड़ लगाने हैं, हमको अधिक से अधिक नदियों को व्यवस्थाओं में जोड़ना है, नदियों को हमको लिंक करना है। अगर हम सरोवर, नदी और नहरों को एक साथ लिंक कर देंगे तो निश्चित रूप से जब नदियों में उफान आएगा भारी मानसून के चलते, तो उफान को हम कंट्रोल कर सकते हैं और उफान को हम तालाबों और नहरों में जाके खेतों को पानी पहुंचा सकते हैं। खेत बहेंगे नहीं, उनको पानी जरूर पहुंचेगा, पर ये व्यवस्था होती नहीं है।
बेतवा केन लिंक परियोजना शुरू हुई, पूरी हो गई है। इसके अलावा नर्मदा को गुजरात ले जाने की प्रयास चल रहा था, वो भी परियोजना पूरी हो गई है, गुजरात में नर्मदा का पानी पहुँच गया है। क्योंकि जो तबाही वाली क्षेत्र हैं वहाँ पर नदियाँ जो तबाही को लेके आती है, घाघरा की बात करें, महानंदा की बात करें, गोदावरी की बात करें, सरयू की बात करें, तो वहाँ पर क्योंकि जो घाघरा है वो नेपाल से निकल आती है और अगर घाघरा के हम किलोमीटर की वो मारे तो लगभग लगभग तिरपन सौ किलोमीटर है, तो उसका लगभग लगभग आधा हिस्सा भारत में बहता है और तिब्बत से निकलकर ही नेपाल के रास्ते भारत में आती है। पर जब हमको पता है कि घाघरा का यहाँ पर आना है, लगभग लगभग ढाई सौ किलोमीटर में घाघरा यहाँ पर आती है और उनकी उफान होता है और चौड़ाई है, गहराई है, उसके बावजूद हम लोग प्रयास नहीं करते। उत्तर प्रदेश के तमाम जिले, अगर बहराइच की बात करें, गोंडा की बात करें, लखीमपुर की बात करें, इसके अलावा अगर हम कुशीनगर की बात करें, गोरखपुर की बात करें, महाराजगंज की बात करें, वहाँ पर बड़ी संख्या में लोग बाढ़ के चपेट में आते हैं। हर बार वहाँ मुख्यमंत्री जाते हैं, वहाँ पर हवाई सर्वेक्षण करते हैं, वहाँ पर आपदा सामग्री बांटी जाती है, वहाँ के लिए अभियान चलाए जाते हैं, उस वहाँ पर दवाइयों की किट बांटी जाती है, वहाँ व्यवस्थाएं की जाती है, वहाँ राशन की व्यवस्था की जाती है, अस्थायी राशन केंद्र बनाए जाते हैं, तमाम तरह की सरकार तैयारियां करती है। पर अगर हम उन तैयारों को स्थायी रूप पे करें तो निश्चित रूप से हमें इन तैयारियों की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। अभी देश में इस समय अमृत सरोवर योजना की शुरुआत हो गई है। अमृत सरोवर योजना के तहत प्रत्येक देश के प्रत्येक जिले में पचहत्तर तालाब बनाए जाएंगे और जब पचहत्तर तालाब आपके जिले में बनेंगे तो उसका लाभ मिलेगा। जो पानी आएगा उसको हम नहर नदियों से अगर लिंक करते हुए तालाब में पहुंचाएं, नहरों में पहुंचाएं, तो निश्चित रूप से जो नदियों का उफान है वो कम पड़ेगा और उफान कम होगा तो बांध जो परियोजना है उनको दिक्कत नहीं आएगी। और बांध भी एक व्यवस्था के चलते पानी को एक अस्थायी रूप से कुछ समय तक रोक सकते हैं और जब जब उनका बहाव कम होगा तो वो रोकने में समय यानी सक्षम होंगे बांध और वो पानी का बहाव को रोका जा सकेगा, उफान को रोका जा सकेगा। पर इसके बावजूद इन परियोजनाओं पे हम काम नहीं करते। हालांकि अमृत सरोवर योजना आई है, इसके तहत तालाब बनाए जाएंगे और बड़ी संख्या में तालाब बनेंगे जिसका लाभ आने वाले समय में होगा। पर भारत जिसमें जिसका 12 प्रतिशत भूभाग बाढ़ की चपेट में आता है, बाढ़ की चपेट में आता है, वहां पर इस योजना से बहुत कुछ होने वाला नहीं है। हमको पचहत्तर तालाब बनाएंगे, बड़े तालाब बनाएंगे, पर्यटन बढ़ेगा, व्यवस्था बनेगी, पेयजल मिलेगा, मैं इन सारी चीज़ों से संतुष्ट हूँ। पर यहाँ पर हमको अगर बाढ़ की व्यवस्था को से लड़ना है, अगर हमको बाढ़ के नुकसान को कम करना है, तो यहाँ पर हमको नदियों को, नहरों को, तालाबों को एक साथ जोड़ना पड़ेगा।
क्योंकि हमारे देश में बाढ़ पहले भी आती थी, ऐसा नहीं है कि हमारे बाढ़ नहीं आती थी और नुकसान नहीं होता था, पर उस समय नुकसान इसलिए नहीं होता था कि बड़ी संख्या में हमारे यहाँ कुएं होते थे, बड़ी संख्या में हमारे बावड़ियाँ होती थी। जो प्राकृतिक, जो पुराने ज़माने के लोग होते थे, हमारे जो पूर्वज थे, वो लगातार बावड़ी, तालाब, सरोवर और कुओं का निर्माण कराते थे, जिससे पानी ठीक मात्रा में ठहरे वो आने वाले समय में उसको पेयजल के रूप में उपयोग कर सके, कि धरती धरातल भूमि स्वयं पानी को छानती है और साफ पानी आपको उपलब्ध कराती है, गंदगी नीचे बैठ जाती है। तो ये व्यवस्थाएं होती थी, उससे बाढ़ आती थी पर इतना नुकसान नहीं होता था। पर आज के समय में बाढ़ आती है, नुकसान ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि जो अमृत सरोवर योजना है इसके तहत पुराने तालाबों का जीर्णोद्धार भी होना है। जो पुराने तालाब है जिन पर कब्जा हो चुका है भूमाफियाओं का, कुछ पुराने तालाब ऐसे हैं जिन पर गंदगी से भरे हुए हैं, उनको सफाई नहीं हुई है, उनका उपयोग नहीं हो रहा है, उनको तलहटी में नहीं गए हैं, उनको पूर चुके हैं, पूरे नहीं उनको पूर दिया गया है मिट्टी से। तो उन तालाबों को दोबारा जीर्णोद्धार होगा और उसके तहत हर जिले में पचहत्तर तालाबों पर काम होगा और अमृत सरोवर बनाए जाएंगे। पर्यटन दृष्टि से भी बढ़िया रहेगा, सब चीज़ से बेहतर रहेगा। पर इसके बावजूद हमको प्रयास ये करना है कि किस तरह से हम अमृत सरोवर के अलावा तमाम तरह की ऐसी परियोजना लेके आना जरूरी है जिस पर काम हो सके। हमको पेड़ लगाने हैं, हमको बाढ़ नियंत्रण करना है, हमको नदियों से तालाबों को, नहरों को लिंक करना है, हमको बाढ़ का पूर्वानुमान करना है। और साथ ही साथ अगर हम बाढ़ की बात करते हैं, ये बात तो बाढ़ की हुई जहाँ पर नदियों का उफान होता है, पर इसके बावजूद जब मानसूनी बारिश होती है तो अगर हम शहरों की बात करें, अगर हम महाराष्ट्र की बात करें, मुंबई की, तो वहाँ जलमग्न हो जाता है और ये हमेशा होता है। एमसीडी क्या करती है, कैसे बेहतर करती, क्या प्रबंधन, मुझे जानकारी नहीं है। हर साल वहाँ नाले उफनते हैं, हर साल वहाँ रोडें उफनती हैं और हर साल वहाँ मानसूनी बारिश के चलते आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। वहाँ पर इस तरह की व्यवस्था क्यों नहीं की जाती है? वहाँ पर गहरे नाले क्यों नहीं खोदे जाते हैं? वहाँ पर पानी निकासी का व्यवस्था क्यों नहीं की जाती है कि हर साल वहाँ पर जलमग्न ना हो? और ये एमसीडी हमेशा वहाँ पर लापरवाही करती है और एमसीडी के ऊपर हमेशा दोष आता है। और महाराष्ट्र का ऐसा कोई वर्ष ना हो, वर्ष नहीं रहा होगा जब उफनते ना हो, जब वहाँ नाले ना उफनते हो और वहाँ सब जब सड़कों पर पानी जमा ना हो। ये बात महाराष्ट्र की है, उत्तर प्रदेश भी ऐसा छूता नहीं है। उत्तर प्रदेश में भी बड़े बड़े शहरों की हम बात करें तो वहां पर भी स्थिति ऐसी रहती है। मानसूनी बारिश के पहले नाले सफाई होते हैं, दोनों की निगरानी होती है, चर्चाएं होती है, कमेटियां बनती हैं, नीतियां बनती हैं, प्रबंधन होता है। उसके बावजूद जब पानी गिरता है तो एक या दो बारिश, दो दिन की बारिश में ही, सामान्य से थोड़ी ऊपर बारिश होती है तो दो दिन की बारिश में ही धोल की पोल खुल जाती है और पानी सड़कों पे आ जाता है। सिर्फ कारण शहरों में बेहतर पानी की निकासी ना हो पाना।
नाले भरे रहेंगे, नालियाँ चौक रहेंगी तो निकासी कहाँ से होगी? और जब नाली पानी, नालियाँ चौक रहेंगी, उनकी निकासी नहीं होगी तो निश्चित रूप से जब पानी बढ़ेगा तो वो सड़कों पर ही आएगा कि पानी की प्रकृति बहते रहने की है, पानी रुकता नहीं है। अगर पानी को आपने आपने पानी का निस्तारण नहीं किया तो पानी को जहाँ जगह मिलेगी पानी वहाँ जाएगा। और यहाँ तक कि कई जिलों में पुलिस थाने से लेके अस्पताल से लेके स्कूल से लेके बारिश के पानी डूब जाते हैं। यानी जहाँ पर बच्चों को पढ़ाने भेज रहे हैं वहाँ पर कई बार ऐसी मामले भी आए, कई बार हमने देखा भी है कि झंडारोहण हो रहा है और स्कूल का प्रधानाचार्य आधे आधे पैर डूबे हुए और झंडारोहण कर रहा है। ये भी हमने ऐसे इस तरह की हमने वीडियो देखे हैं। क्यों देखे हैं भाई? रीजन ये है कि वहाँ पर प्रबंधन नहीं है, वहाँ पर निस्तारण नहीं है, वहाँ पानी के निस्तारण की व्यवस्था नहीं है। और ये जो बाढ़ है, बाढ़ से अलग हम शहरों की बात कर रहे हैं, यहाँ हम उत्तर भारत की बात कर रहे हैं जहाँ पर मानसूनी बारिश अमूमन कम होती, ज़्यादा होती ही नहीं है। अगर हम बंगाल, उड़ीसा, केरल, असम, आंध्र प्रदेश, गुजरात, हरियाणा की बात करें, बिहार की बात करें, तो वहाँ पर तो बारिश ऐसी होती है कि हमेशा वहाँ पर बाढ़ आती है। वहाँ बाढ़ आना कोई नई बात नहीं है। पर उत्तर प्रदेश में जहाँ पर उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, दिल्ली की हम बात करें, पर यहाँ पर प्रबंधन के नाम पर केवल नीतियाँ बनती है और नीतियों के चलते काम नहीं हो पाता। सरकार नियम बनाती, सरकार आदेश देती है, सरकार ऑर्डर देती है, सरकार कहती है, सरकार अपना काम करती है, पर जो नीचे के अधिकारी हैं वो काम कैसे करते हैं, क्या करते हैं, क्या निगरानी समितियाँ करती हैं, क्या समीक्षा होती है और क्या निस्तारण होता है, क्या सफाई होती है, वो एक ही बरसात में पता चल जाता है। और अगले दिन बड़े-बड़े समाचार पत्रों में एक खबर छपती है कि नगर निगम की पोल खुली, पहली बारिश में ही सड़कें जलमग्न हो गई। पानी गिरना प्राकृतिक चीज है, ज़्यादा गिरता है, जलमग्न होना है, पर अगर हम निस्तारण नहीं करेंगे तो वो स्थिति हमेशा बनी रहेगी। और जब पानी भरता है, पानी से जलमग्न होता है सड़कें, और जब जगह जगह पानी का जमाव होता है तो सबसे पहले समस्या हमेशा सुरसा की तरह मुंह बाएं खड़ी रहती है, वो खड़ी रहती है संक्रामक रोग। और संक्रामक रोग बड़ी संख्या फैलते हैं। सरकार संचारी अभियान के तहत दवा बंटवाती है, पर उस समय डेंगू, डायरिया, हैजा, तमाम तरह की बीमारियां अपना मुंह बाएं खड़ी रहती है, क्योंकि जानती है जहां पानी का जमाव होगा, जहां पर पानी का निस्तारण नहीं होगा, जहां पर मच्छर पनपेंगे, जहां पर गंद जहां पर गंदगी पनपेंगे, वहां पर संक्रामक रोग फैलेंगे और आम जनता को उन संक्रामक रोगों से लड़ना पड़ेगा और अपने प्रिय बंधुओं की जान को धोना भी पड़ेगा। जान भी चली जाती है और खराब व्यवस्थाओं से पेयजल भी गंदा आता है और पानी से बीमारियां सबसे ज़्यादा होती है अगर हम खराब पानी हम उपयोग कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर हम निस्तारण शहरों में करते हैं, बेहतर निकासी करते हैं, नालों की सफाई समय से कराते हैं और एक समिति बनाते हैं प्रॉपर तरीके से, सही तरीके से, केवल उसका काम यही है कि सारे नालों की सफाई करे, गहराई जांच करे और किस तरह निस्तारण हो रहा है, जिससे कि सड़कें जो हो जलमग्न ना हो, पानी का जमाव ना हो और संक्रामक रोग ना फैल पाए। अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं केवल एक बात बोलना चाहता हूं कि जो बाढ़ है, ये बाढ़ मैं मानता हूं प्राकृतिक आपदा है, पर इस प्राकृतिक आपदा का उपचार भी आप कुछ हद तक कर सकते हैं। अगर आप नदियों को, नहरों को, तालाबों को लिंक करेंगे, उनको जोड़ेंगे, तो बहुत कुछ हद तक आप नदियों के उफान को सीमित कर सकते हैं, नियंत्रण कर सकते हैं। अगर आप पूर्वानुमान करेंगे तो तटीय क्षेत्रों से लोगों को ऊपर क्षेत्र में भेज सकते हैं। अगर आप पूर्वानुमान करेंगे तो आप ऐसे प्रबंधन कर सकेंगे जिससे कि नदियों का उफान कम हो। अगर आप अधिक से अधिक पेड़ लगाएंगे तो निश्चित रूप से जो बाढ़ से होने वाली कटाई है मिट्टी की, उसको रोक सकेंगे। तो तमाम ऐसे काम हैं जिनको अगर हम दीर्घकालिक करेंगे तो आने वाले समय में हम बाढ़ की विभीषिका को कुछ कम कर सकते हैं। प्राकृतिक आपदा को कम नहीं किया जा सकता है, पर कुछ हद तक रोका जा सकता है। पानी गिरेगा, उफान नदियां मारेंगी, पर अगर पानी को हम तालाबों के माध्यम से, नहरों के माध्यम से समायोजित कर देंगे तो बहुत कुछ हद तक हम बाढ़ की समस्याओं को अपने हद तक नियंत्रण में कर सकते हैं। और इसका काम सरकार का है, अधिकारियों का है, इस पर नीति बने और बेहतर काम हो। साथ ही साथ इस कार्यक्रम के माध्यम से हम तमाम शहरों के जो अधिकारी हैं और सरकारें हैं, उनको भी कहना चाहूँगा कि राज्यों की सरकारों को कि बड़े-बड़े शहरों में भी बेहतर निकासी की व्यवस्था करें। अगर पानी सही से निस्तारण होगा तो संक्रामक बीमारी कम फैलेगी, जलमग्न नहीं होगी सड़कें, और जो आम जनजीवन है वो अस्त व्यस्त नहीं होगा। क्योंकि अगर हम बेहतर तरीके से सारी योजनाओं को क्रियान्वित करेंगे तो आने वाले समय में हम विश्वगुरु बनने की बात कर सकते हैं। क्योंकि भारत का 12 परसेंट भूभाग अभी भी लगातार बाढ़ की चपेट में रहता है। और अगर हम आंकड़ों की बात करें, मैंने आपको बताया कि उन्नीस सौ तिरपन से 2021 तक के बताएं आपको, तो छियासी दशमलव पाँच करोड़ लोग बाढ़ से पीड़ित रहे। एक लाख से ज़्यादा लोगों की जान गई केवल बाढ़ के कारण। तो बड़े आंकड़े हैं, पर इन बड़े आंकड़ों के साथ हमको ये भी सोचना है कि हमको किस तरह ये प्रभावी नियंत्रण नीति बनानी है जिससे आने वाले समय में बाढ़ के विषय को कम किया जा सके और लोगों की ज़िंदगी को बचाया जा सके। साथ ही साथ जो शहरों में भी बेहतर निकासी करेंगे, तैयारी करेंगे। हमको केवल नाम नहीं करना है, हमको केवल कागजों पर तैयारी नहीं करनी है, हमको तैयारी करनी है। और सरकार के प्रतिनिधियों का भी ये दायित्व है कि वो जाके देखें किस तरह से वहाँ पर नियंत्रण हो रहा है और लगातार उसकी निगरानी करते रहें, क्योंकि जब आप लगातार निगरानी करेंगे तो वो काम होता रहेगा और जो निकासी है वो बेहतर हो सकेगी, संक्रामक संक्रामक रोग है वो कम फैलेंगे, कम पनपेंगे और आम जिंदगी सुरक्षित हो सकेगी। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार किसी नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। नमस्कार। ठीक है सर।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस।